सब्सक्राइब तो आप सब्सक्राइब बटन, क्लिक ते बेल बाटन और इन्जोई दे लेडिस अप्लोट स्वागत है आपकी अपनी ख्याती ग्लासेस में मैं लेकर आया हूँ बहुत ही बड़ी कुश्कवरी क्लास 10, क्लास 12 की मार्कशीट किस प्रकार से त्यार की जाएगी वो सबी बात इस वीडियो के अंदर करने वाला हूँ तो वीडियो को लास्ट तक देखना नहीं बुले और चैनल पर नए है मित्रो तो जल्दी से चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को अन कर दीजिए तो बात करता हूँ क्लास 10 और 12 की मार्कशीट में क्या बैस होगा क्या आदार होगा वो सबी बाते यहाँ पे क्लियर करेंगे तो देखना 10 ग्लास और 12 ग्लास दोनों में आपके क्या क्या आदार होंगे तो सबसे पहले बात कर लगता हूँ, यहाँ पे आपकी कौन सी मार्खषिट देखी जाएगी, तो यहाँ पे देखी जाएगी 8 क्लास की मार्खषिट, 12 क्लास के लिए यहाँ पे 10 की मार्खषिट, और 2 बात और कर लगता हूँ, 8 के बाद आपकी 9 की मार्खषिट देखी जा आएगा यानि जैसे मान लो कि 8 और 90 मार्क्षीट को देखकर एवरेज परसेंटे जैसे आपके 53 परसेंट बन रहें तो क्या आपके क्लास 10 के अंदर 53 परसेंट होंगे बिल्कुल नहीं मित्रो उसी तरह से 10 और 11 के एवरेज परसेंट निकाले गए जैसे आपके 48 परसेंट न करने वाले student के साथ कितने percentage साथ में दिये जाएंगे यानि government आपको यहां पे क्या देने वाली है तो आपको यहां पे gift देने वाली है 10% 9% 8% 7% इस प्रकार से आपको 3% 2% 1% इस प्रकार से आपको यहां पे gift मिलने वाला है एक ratio त्यार किया जाएगा जैसे किसी के 40 से 50% है तो उसको 10% दिये जाए 50 से 60 हो उसको 9 दिये जाए या 60 से 70 हो उसको 8 दिये जाए या वहां पर जैसे 75 से 85 हो उसको 3% दिये जाए या 4% दिये जाए उस प्रकार का एक ratio त्यार करेगी यानि आप मान लेना कि आपके 53% बन रहे हैं और साथ में आपको 10% include करके government देने वाली है य उसी प्रकार 12 क्लास की जो माक्षिट त्यार होगी जैसे आपके 48% बन रहे हैं तो उसी के साथ आपके 10% को जोड़ दिया जाएगा और आपके 58% 12 क्लास के अंदर आपको दिये जाएंगे ऐसा पूरा ratio त्यार किया जाएगा इस बार और आपकी माक्षिट त्यार की और नया सेशन जल्दी से स्टार्ट हो जाए तो वीडियो अच्छा लगाए मित्रो तो लाइक कीजे और ज्यादा से ज्यादा शेर करना नहीं बुले और चैनल को सस्क्राइब कर दिजिए बेल आइकन को ओन कर दिजिए जैहिन जैवारत ख्याती ग्लासेज